हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 31 March 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे देश भर में जो कोविड नाइन्टीन के केसेज बढ़ रहे हैं, उन केसेज में अगर आप देखेंगे 10 सिटीज़ ऐसी हैं जहां पर नंबर ऑफ केसेज तेज़ी से बढ़े हैं और इन 10 में से 8 सिटीज़ जो है वो महाराष्ट्र की है। अगर आप देखेंगे इन सिटीज़ को तो मुंबई, पुणे, थाने, नागपुर, नासिक, दिल्ली, बेंगलुरु अर्बन यहाँ मेंशन किया गया है, अहमदनगर, नांदेड़, औरंगाबाद, ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई है। और इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि ये जो नंबर ऑफ़ केसेस लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, ये कहीं ना कहीं एक कॉज ऑफ कंसर्न भी है, एक चिंता का ये रीजन भी है। और इसी इसको इसको लेकर जो है वो चाहे वो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री हो, वेरियस स्टेट मिनिस्ट्री हो या स्टेट गवर्नमेंट्स हो, उनको काम करना पड़ेगा ताकि इस तरह के सर्ज ना हो, इस तरह के इस तरह की चीज़ों को रोका जा सके। इनके अलावा जो डी जी सी आई सी ए है, यानी directorate general of civil aviation, उन्होंने कहा कि जो किसी भी सूरत में, किसी भी हालत में जो प्रोटोकॉल्स होते हैं एयरपोर्ट्स पर, उनको फॉलो किया जाना चाहिए और प्रॉपर सर्विलेंस होना चाहिए। यानी अगर किसी ने मास्क प्रॉपरली नहीं पहना है तो उसके खिलाफ एक, एक तरीके से जो फ़ाइन होता है और इसमें लोकल पुलिस की आप जो है मदद लीजिए, इस तरह का एक इन्फॉर्मेशन दी गई है या कह सकते हैं गाइडलाइंस दी गई है। यानी किसी भी हालत में कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब director directorate general of civil aviation की भी होगी, खासकर एयरपोर्ट के मामले में, राइट। तो पैसेंजर के सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करना, कि प्रॉपरली मास्क पहनना, ये सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे और इसमें जो है लोकल पुलिस की भी आप हेल्प लीजिए, इस तरह का एक स्टेटमेंट दिया गया है। अब बात करते हैं म्यांमार में जो चीज़ें हो रही है, उसी कड़ी में एक और इन्फॉर्मेशन आई है, Manipur retracts letter on refugees. यानी मणिपुर ने जो रिफ्यूजीज़ पर एक लेटर रिलीज़ किया था उसको रिट्रैक्ट या वापस ले लिया है। अब ये क्या इश्यू था इसमें, देखिए यहाँ पर एक फोटोग्राफ आपको दिख रहा है, ये बेसिकली बॉर्डर है, त्यू तियाऊ करके रिवर है और जो कि इंडिया म्यांमार बॉर्डर में मिजोरम साइड से जो है वो अलग करती है भारत और म्यांमार के बॉर्डर को। म्यांमार में इस टाइम जो चीज़ें चल रही है उसके बारे में सबको पता होगा, उसमें बताने की आवश्यकता नहीं है। म्यांमार में जो मिलिट्री द्वारा पावर को कैप्चर किया गया और उसके बाद वहाँ पर लोगों को एक तरीके से उन पर अटैक किया जाना, जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको आ, उनका क्रैक डाउन करना, ये सारी चीज़ें वहाँ पर इस टाइम चल रही है। तो इस कड़ी में क्योंकि भारत के चार स्टेट जो हैं वो बॉर्डर शेयर करते हैं म्यांमार से, जिसमें अगर यहाँ पर आप देखेंगे that is Mizoram, Manipur, Nagaland और अरुणाचल प्रदेश। ये वाला जो रीजन है मणिपुर और मिजोरम, इस रीजन पर क्योंकि ये लोग जो है इन पर अगर अटैक होगा म्यांमार के लोगों पर तो ये क्या करेंगे, ये अपने नेबरिंग कंट्री में जाएंगे। तो नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी है, या तो यहाँ पर बांग्लादेश वाला पार्ट जो है नीचे वाला, ठीक है, या भारत का पार्ट है, या चाइना है, या थाईलैंड है। थाईलैंड में रिसेंटली अभी एक एयर स्ट्राइक इन्होंने करी और यहाँ के जो लोग हैं वो थाईलैंड में भागे। इसको लेकर प्रशांत धवन सर का एक वीडियो भी आया है, वर्ल्ड अफेयर उनका चैनल है, वो ज़रूर आप देखिएगा, वो बहुत अच्छा बताते हैं, रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छा होता है उनका। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो लोग हैं ये मिजोरम में, मणिपुर में, भारत में आए और भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की इसमें पॉलिसी क्या है कि इनको डिटेन करके आइडेंटिफाई करके वापस भेजा जाएगा। लेकिन मिजोरम गवर्नमेंट का एक अलग प्लान है। मिजोरम अगर आप देखेंगे जो भारत के कॉन्टेक्स्ट में बिल्कुल नीचे वाला जो स्टेट कह सकते हैं, यानी जो लोएस्ट स्टेट जो टच करता है म्यांमार को, इसके ऊपर मणिपुर है, नागालैंड है और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। तो ये प्लानिंग कर रहे हैं कि इन लोगों को नरेगा के तहत या मनरेगा के तहत, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, उसके तहत इनको रोज़गार प्रोवाइड किया जाए। इनके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने क्लियरली बोला है कि इसमें उनको वापस भेज दिया जाए। यूनियन होम मिनिस्ट्री का एक क्लियरली लेटर है। इसके बाद इस तरह की जो प्लानिंग है, यानी मिजोरम गवर्नमेंट की जो प्लानिंग है, ये कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है और ये कंसर्न भी हो सकता है स्टेट और सेंटर के रिलेशनशिप को लेकर, क्योंकि ये जो इशू है ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है म्यांमार और भारत के मामले में, क्योंकि ये इंटरनेशनल एक इश्यूज है, तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का ये सब्जेक्ट आता है, यूनियन लिस्ट में आता है, तो इसमें यूनियन गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है। तो यहाँ पर ये, ये इस तरह की प्लानिंग कर रहे हैं मिजोरम गवर्नमेंट में, तो ये कहीं ना कहीं एक मेजर कंसर्न है। इसको लेकर ये बोला गया कहीं ना कहीं जो <clears throat> लेटर भेजा गया था जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि उनको आइडेंटिफाई करके वापस भेजना है। इनके अलावा आपने देखा होगा, हमने पढ़ा भी था कि जो फोर्सेज है, सिक्योरिटी फोर्सेज, खासकर असम राइफल्स को यहाँ पर लगाया गया बॉर्डर में कंटिन्यू मॉनिटरिंग करने को लेकर। इनके अलावा यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर जो अगर किसी को मेडिकल हेल्प की रिक्वायरमेंट वो दी जा सकती है, लेकिन उनको अजाइलम या एज ए रिफ्यूजी जो है वो शरण नहीं दी जा सकती। म्यांमार के नेशनल नेशनल जो है उनको कहीं ना कहीं वापस भेजा जाएगा डिटेन करके, राइट। अगर कोई उनको आइडेंटिफाई करना, डिटेन करना, ये प्रोसीजर होगा। इनके अलावा इस पर्टिकुलर एरिया पर ये बोला गया है कि जो आधार एनरोलमेंट्स है वो भी कुछ टाइम के लिए बंद किया गया है और तब तक ये रिजोल्यूशन नहीं हो जाता, ये डिसीजन लिया गया पर्टिकुलर एरिया के आसपास, ठीक है, ताकि कोई इश्यूज़ ना हो। इस चीज़ को लेकर आपका एक अपना ओपिनियन हो सकता है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, कुछ सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है कि इस तरह की चीज़ें हो रही है। तो ये म्यांमार और भारत के कॉन्टेक्स्ट में पूरा की पूरी न्यूज़ है। इसके अलावा मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि थाईलैंड वाला जो एक वीडियो आया है प्रशांत धवन सर का, वो आप ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेगी। उनका चैनल का नाम है वर्ल्ड अफेयर, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर पेज नंबर एट पर अगर आप देखेंगे तो researchers find new butterfly species के बारे में बताया गया है। अच्छा, आप लोगों के लिए दो क्वेश्चन। पहला, भारत का ऐसा कौन सा स्टेट है जिसने अपनी स्टेट बटरफ्लाई जो डिक्लेयर करी थी, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इनके अलावा स्पीसीज का नाम दिया गया, the discovery of the species Nacaduba Sinhala Ramaswamy सदाशिवान करके, ये एक लंबा इन्होंने नाम दिया है। और ये अगस्त्यमलाई जो है वेस्टर्न घाट में वहाँ पर ये, ये मिली है। आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन ये है कि वेस्टर्न घाट की जो मेजर जो माउंटेन हैं वो आपको नीचे कमेंट करने की, वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, ये एक इम्पोर्टेंट कनेक्टिविटी भी है, लेकिन आपको वेस्टर्न घाट ये वाला जो पार्ट है इसकी जो मेजर माउंटेन्स है वो आपको नीचे कमेंट करने हैं। वेस्टर्न घाट को प्रोटेक्शन को लेकर दो कमेटी बहुत पॉपुलर रही हैं, जिसमें गाडगिल है और के कस्तूरी रंगन है। के कस्तूरी रंगन तो एजुकेशन के मामले में जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट उनका एक रोल है, और सुब्रमण्यम कमेटी भी वहाँ पर रिलेट करते हैं एजुकेशन के मामले में। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, और पर्टिकुलर एरिया में ये वाला साइड जो वेस्टर्न घाट का, इसको लेकर आपको कमेंट करना है कि वेस्टर्न घाट की जो मेजर माउंटेन्स है वो कौन-कौन से हैं। और सेकंड क्वेश्चन इसी के साथ अटैच है कि वेस्टर्न घाट से भारत के कितने स्टेट जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं। ये सवाल UPSC ने एक बार पूछा था कि पहले एक हिमालयन करके पूछा था और उसके बाद वेस्टर्न घाट, तो आपको वेस्टर्न घाट कितने स्टेट से क्रॉस करता है वो आप देखना। म्यांमार का अगर आप देखेंगे इस तरीके का मैप, ये टेरिटरी पूरी की पूरी बाउंड्री आती है म्यांमार की, और इसमें आप इस तरीके से देख भी सकते हैं इसको, ठीक है। तो मैपिंग ज़रूर करते रहिए, और मैपिंग में ज-, खासकर वो कंट्री जो न्यूज़ में रहती है उनको ज़रूर आप, अ, सोल्व करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए ताकि क्लैरिटी रहे कंसेप्शनल लेवल पर। इसके अलावा इसी में अगर आप देखेंगे एक दो वर्ड और इंपॉर्टेंट है। पहला, अ, बॉम्बे नेचुरल हिस्टोरिकल सोसाइटी के बारे में बात की गई है, इसके बारे में भी UPSC में प्री में सवाल हुआ है, तो इसके बारे में ये छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन होती है ब्रीफ में या समराइज फॉर्म में, ये पर्टिकुलर, अ, पर्टिकुलर एजेंसी जो है किस तरीके से काम करती है एनवायरनमेंट में, या कह सकते हैं कि, अ, जो स्पीसीज़ है उनको सेव करने में, प्रोटेक्शन करने में, इनके बारे में, अ, आप ज़रूर देखिए। इनके अलावा इसके बारे में ये बोला गया कि इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो केवल भारत में नहीं है, श्रीलंका और साउथ ईस्टर्न एशियन में और ऑस्ट्रेलिया और समोआ, इन कंट्री, इन कंट्रीज़ या आइलैंड के अंदर भी इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा। ये पहली बार है कि भारत के अंदर ऑल इंडियन रिसर्च टीम जो है वो पार्टिसिपेट करी वेस्टर्न घाट के अंदर, अ, इस तरह की बटरफ्लाई को रिसर्च करने में या बटरफ्लाई को, अ, उसको एक तरीके से सर्च करने में इनका एक इम्पोर्टेंट रोल है। इसके बाद पेज नंबर 10 पे हम जाएंगे। पेज नंबर 10 पे दो तीन इन्फॉर्मेशन है। पहला अगर आप देखेंगे कोविशील्ड ने एक इन्फॉर्मेशन जो है शेयर करी है कि कोवि-, कोविशील्ड की जो, अ, सेल्फ लाइफ है वो 9 मंथ्स तक है। यानी पहले ये माना जा रहा था कि जो कोविशील्ड वैक्सीन है जो कि, अ, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने डेवलप करी है, बनाई है एस्ट्राजेनेका की हेल्प से, वो कहीं ना कहीं 6 महीने नहीं बल्कि 9 महीने तक सस्टेन कर सकती है। अब इसका मतलब क्या होता है, अगर कोई वैक्सीन 9 महीने तक इफेक्टिव है या उसकी ल-, सेल्फ लाइफ है तो इसका मतलब ये होता है कि उसके लंबे टाइम तक यूज़ कर सकते हैं। और अगर 6 महीने में उसकी मैन-, अ, एक तरीके से सेल्फ लाइफ ख़त्म हो जाएगी तो उसकी वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से ख़राब होती है, यानी वैक्सीन वेस्टेज ना हो, क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज जिसमें अफ्रीकन कंट्रीज़ भी है जिसमें अभी तक वैक्सीनेशन शुरू नहीं हुआ या वैक्सीनेशन बहुत ही कम शुरू हुआ है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आने वाले टाइम में कोविशील्ड एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा पूरी दुनिया के अंदर वैक्सीन को भेजने में। और इसी चीज़ को लेकर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी बोलता है कि कोविशील्ड का एक इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है, क्योंकि भारत ही एकमात्र ऐसी कंट्री है जो बड़े लेवल पर सस्ते रेट पर जो है पूरी दुनिया को वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवा सकती है। और इसके अलावा चाइना हो सकती है, लेकिन चाइना जो है बहुत सारी चीज़ें डिप्लोमेटिक और ये सारी चीज़ें या जियोपॉलिटिकल पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए करता है, लेकिन भारत जो है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर ये मदद करता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसको लेकर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो कोवैक्स इनिशिएटिव है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ है, कई सारे यूरोपियन कंट्रीज़ में एक एलिगेशन लगता है कि ये जो वैक्सीनेशन है इसकी वजह से एक तरीके से जो ब्लड कोटिंग है उसकी प्रॉब्लम आती है। तो ब्लड कोटिंग और ये कहीं ना कहीं इंटरलिंक जो चीज़ें हो रही है उसके बारे में क्लैरिफिकेशन भी दिया था कि इस तरह की प्रॉब्लम कई जगह क्यों आती है, तो वो सारी चीज़ें आपको इसे कनेक्ट करते हुए याद रखनी है। इनके अलावा ब्लड कोटिंग या रक्त का जो थक्का जमना बोलते हैं जिसको, उसके बारे में कौन सा विटामिन रिलेट करता है, ये कहीं ना कहीं आप कनेक्ट करते रहे इस तरह की क्वेश्चन, और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे भारत के जो विदेश मंत्री हैं वो गए एक विजिट के अंदर, जिसमें हार्ट ऑफ एशिया की एक समिट हुई, यह कह सकते हैं। अफ़गानिस्तान की पीस डेवलपमेंट करने को लेकर कई सारी कंट्रीज़ के फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में बातचीत होती है। यहाँ पर जो फोटोग्राफ दिखाई दे रहा है ये फोटोग्राफ है हमारे external affair minister S Jaishankar साहब का और ताजिकिस्तान के प्रेसिडेंट जो हैं उनके बीच में दुशांबे में बात हुई, राइट। ये पूरा पर्टिकुलर एरिया जो है सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, यहाँ पर ये जितनी भी सेंट्रल एशियन कंट्री दिखेगी, सेंट्रल एशियन कंट्री में याद रखिए अफगानिस्तान नहीं आएगा, वो साउथ एशियन कंट्री है। इसमें पांच कंट्रीज़ को काउंट किया जाता है सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में, जिसमें कजाकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है। तो इसमें अगर आप सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को ऑब्जर्व करेंगे तो दो तीन इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। पहला, इसमें जो कौन कौन सी कंट्री जो कैस्पियन सी को टच करेगी। इसके अलावा उज़्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में एक इम्पॉर्टेंट जो है वो सी है, वो भी इम्पोर्टेंट आपको ध्यान रखना है। इनके अलावा तुर्कमेनिस्तान एक ऐसी कंट्री है जो मोस्टली ऑर्गेनाइजेशन में मोस्टली जो ये ग्रुप में पार्टिसिपेट करती है उसमें पार्टिसिपेट नहीं करता। फॉर एग्जांपल चाहे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो, यानी इनका ये मानना है कि इनकी फॉरेन पॉलिसी में किसी पर्टिकुलर ग्रुप में जो है पार्टिसिपेशन नहीं है, वो सबसे जो है बातचीत करके रखते हैं। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर अगर आप देखेंगे भारत की तरफ से जो स्टेटमेंट दिया गया कि वो इंट्रा अफगान नेगोशिएशन को सपोर्ट करता है। इनके अलावा उन्होंने पहली बार भारत जो तालिबान वर्ड का यूज़ ही नहीं करता अपने कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन डबल पीस का एक वर्ड यूज़ किया गया। डबल पीस का मतलब क्या है कि अफ़गानिस्तान के अंदर भी और अफ़गानिस्तान के एरिया से जितने भी रीजन में है उसमें भी कहीं ना कहीं पीस एस्टेब्लिशमेंट होनी चाहिए। कई लगभग पंद्रह देशों के फॉरेन मिनिस्टर यहाँ पर पार्टिसिपेट करें, जिसमें अफ़गानिस्तान है, पाकिस्तान है, तुर्की है, ईरान है, चाइना है, रशिया है, सऊदी अरेबिया और सेंट्रल एशियन स्टेट, यहाँ पर ये मेंशन किया गया। इनके अलावा ये बोला गया कि एक अच्छे फेथ के लिए एंगेजमेंट जो है होनी चाहिए। अगर आप एग्जैक्ट स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो ये बोला गया India has been supportive of all the effort being made to accelerate the dialogue between the Afghanistan government and and the Taliban including intra Afghan negotiation. ठीक है, तो दोहा में बातचीत हुई 2020 में इस पूरे सिनेरियो को लेकर कि अफगानिस्तान के अंदर पीस एस्टेब्लिशमेंट की जाए, और इसमें बोला गया कहीं ना कहीं एक गुड फेथ के लिए दोनों को पार्टिसिपेशन करना चाहिए। इनके अलावा अगर आप देखेंगे हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो एक तरीके से उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो पूरी चीज़ें हुई है, एक इन्वॉल्वमेंट हुई है और सिविलियन के खिलाफ जो वायलेंस हुई है ये ग्रेव कंसर्न है, और हार्ट ऑफ एशिया में एक परमानेंट सीज फायर हो, परमानेंट सोल्यूशन निकले, इस बात को लेकर कहीं ना कहीं उन्होंने डिस्कशन किया। इसके अलावा पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर है शाह मोहम्मद कुरैशी, वहाँ पर उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया। उन्होंने कहा कि अगर इस पर्टिकुलर एरिया में आई एस आई एस या अलकायदा की एक तरीके से विक्ट्री होती है, उसकी एक्सेस बढ़ती है, तो ये कहीं ना कहीं टेररिज्म को थ्रेट करेगा और पर्टिकुलर रीजन को थ्रेट करेगा। हालांकि भारत और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के बीच में बातचीत नहीं हुई और पहले माना जा रहा था कि एक तरीके से बातचीत हो सकती है। इनके अलावा अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट ने दोनों कंट्रीज़ का, भारत और पाकिस्तान का एक तरीके से थैंक्स किया। इनके अलावा उन्होंने इंपॉर्टेंट रीजनल कनेक्टिविटी की भी बात की पर्टिकुलर एरिया में। मैंने इसके बारे में पहले ही बात की थी। एक तो चाबहार पोर्ट में कैसे अफगानिस्तान का रोल इंपॉर्टेंट हो सकता है और उसके थ्रू क्या पाकिस्तान को कनेक्ट किया जा सकता है। सेकंड इन्फॉर्मेशन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, ये एक पाइपलाइन है Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, India, TAPI pipeline करके, इसको लेकर भी कहीं ना कहीं डिस्कशन किया जा रहा है कि ये भी एक इंपॉर्टेंट पिलर हो सकता है। हालांकि ये ज़्यादा अभी सक्सेसफुल नहीं हुई है क्योंकि भारत और पाकिस्तान के रिलेशन जो है अभी भी इतने अच्छे नहीं हुए, और लेकिन पिछले कुछ दिनों में कई सारी चीज़ें हुई हैं, चाहे वो सीज़ फायर एग्रीमेंट को लेकर बातचीत हो या इंडस वाटर वाटर इंडस जो रिवर है उसको उसको लेकर जो कमीशन है उसकी बातचीत होना हो, डिस्कशन करना हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी। इनके अलावा अगर फॉरेन अफेयर की बात करें तो मैं ब्रीफ में कुछ कुछ चीज़ें आपको बता दूं। फॉर एग्जांपल, चाइना ने हांगकांग के मामले में जो डायरेक्टली इलेक्टेड जो लोग होते थे उसकी सीट्स को कम किया है, ये यहाँ पर आप देखेंगे, राइट। ये पहले जो थे मोस्टली कैंडिडेट थे डायरेक्टली इलेक्ट हो जाते थे, और हांगकांग जो है 1997 में इनके इनका पार्ट बना और वन कंट्री टू सिस्टम यानी एक देश में दो सिस्टम के बेसिस पर इसको जो है वो बनाया गया था। हांगकांग को लेकर, क्योंकि हांगकांग के जो नेशनल लॉ है उसमें ह्यूमन राइट्स को लेकर या एक तरीके से डेमोक्रेसी सपोर्टर या डेमोक्रेसी के अगेंस्ट जो लोग हैं उनके बीच में एक तरीके से इश्यूज है। और इस चीज़ को लेकर चाइना पर हमेशा से एक ये लगता है, एक एलिगेशन लगता है कि चाइना जो है सप्रेस करने की कोशिश करता है। इनके अलावा श्रीलंका और जो चाइना उनके बीच में बातचीत हुई और श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट है उसको president Xi Jinping Chinese president, उन्होंने अज्योर किया, रिफर्म किया कि भाई हम आपको हर मामले में सपोर्ट करेंगे। इनके अलावा अगर आप देखेंगे recently United Nation Human Right Council ने एक एक रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया श्रीलंका के खिलाफ और ये कहीं ना कहीं ये एक ये अगर आप देखेंगे प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षे जिनकी जिनकी कंट्री जिनकी इकोनॉमी जो है इस टाइम अच्छी नहीं है श्रीलंका के कॉन्टेक्स्ट में, तो वहाँ पर ये बोला गया कि हम हर लेवल पर आपको मदद करेंगे मल्टीलेटरल एरिया के अंदर। और इसके अलावा कई सारे मेगा प्रोजेक्ट्स में भी आपकी मदद करने वाले हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने में, कोलंबो पोर्ट सिटी को बिल्ड करने में, हम्बन हम्बनटोटा पोर्ट को डेवलप करने में और jointly belt and road initiative के थ्रू थ्रू प्रमोट करना, हाई क्वालिटी कोलैबोरेशन, ये सारी चीज़ें हम करने वाले हैं। इसके अलावा चाइना एंड श्रीलंका की अगर हम बात करें तो इन्होंने बोला कि पहले भी आपको लोन दिया गया था, पहले भी सपोर्ट किया गया और वेरियस चैनल्स के थ्रू जो सपोर्ट्स किया जाएगा, जिसमें एविएशन है, एजुकेशन है। इनके अलावा श्रीलंका ने पहले भी जो चाइना सॉरी चाइना ने श्रीलंका को लगभग 10 बिलियन युआन यानी 1.54 बिलियन डॉलर का लोन पहले दिया था करेंसी स्वैप के through. Currency swap in the sense कि जो लोन दिया, अगर मान लेते चाइना लोन देता तो उसको हम जो है श्रीलंकन करेंसी में जो वो वापस कर, वापस कर सकते हैं, करेंसी स्वैप इसको बोल सकते हैं। इसके अलावा इस पर्टिकुलर आइलैंड कंट्री की बात करें श्रीलंका की, तो उसका फॉरेन रिजर्व जो है वो इतना अच्छा नहीं है, इसीलिए भारत से भी, क्योंकि भारत को भी इनको बहुत सारा पैसा वापस देना है। इनके अलावा एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank में बोला गया कि 180 मिलियन डॉलर का जो लोन है वो उनको पहले रिक्वेस्ट की गई, इससे पहले 500 मिलियन का लोन जो उनको सैंक्शन किया गया था। और इनके ऊपर अगर बात करें, श्रीलंका ने चाइना से लगभग 5 बिलियन डॉलर का लोन ले रखा है, तो श्रीलंका जो है डेट ट्रैप कंट्री हो चुकी है। भारत से, जापान से, चाइना से, वर्ल्ड bank से और दुनिया भर की ऑर्गेनाइजेशन से लोन ले रखा है और उन सब के बीच में triple T T based economy, चाहे वो टेक्सटाइल हो, टूरिज्म हो या टी हो, तीनों का कहीं ना कहीं डिग्रेड होना और इसके बाद यूनाइटेड नेशन का एक ह्यूमन रेजोल्यूशन आना, ये कहीं ना कहीं श्रीलंका के लिए बहुत खतरनाक सिचुएशन जो है इस टाइम है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे एक ग्लोबल लीडर्स के ये बोला गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू कि एक ट्रीटी होनी चाहिए, एक एग्रीमेंट होना चाहिए और इसमें लगभग 25 कंट्रीज़ के लीडर्स, जिसमें यूरोपियन यूनियन है, हेल्थ मिनिस्टर, उन्होंने कहीं ना कहीं एक फ्यूचर ग्लोबल आउटब्रेक ना हो।
इस बात की इंश्योरिटी करने के लिए सबको मिलकर काम करना चाहिए। इस, इस चीज़ को लेकर एक एक तरीके से बातचीत हुई। और यहाँ पर बांग्लादेश में जो प्रोटेस्ट हुआ है हमारे प्राइम मिनिस्टर की विजिट को लेकर, इसको लेकर एक पर्टिकुलर आर्टिकल भी है, वो वहाँ पर देखेंगे। इसमें हिफाजत इस्लाम एक ग्रुप है वहाँ पर, इस ग्रुप का माना जा रहा है एक बड़ा रोल है पूरे के पूरे प्रोटेस्ट को लेकर, और इस प्रोटेस्ट में कई सारे लोगों की वहाँ पर डेथ हो गई है। और पूरे प्रोटेस्ट की अगर हम देखें यहाँ पर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया गया है इसके हिफाजत इस्लाम इस ग्रुप के बारे में। अगर आपके पास समय है तो पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज़ ये डायरेक्टली हम भारत और बांग्लादेश के रिलेशन को कैसे इम्पैक्ट करेगा या भारत और बांग्लादेश के रिलेशन को एनालिसिस करेंगे एडिटोरियल पार्ट में। इसके बाद बिजनेस या इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव में देखेंगे, यहाँ पर एक सेकंड, मोजाम्बिक वाला जो टाउन है वो कल हमने डिस्कस किया था, अगर आपको ने नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ इसको ज़रूर पढ़िए, ये नोट कर लेना। पाल्मा एक सिटी है जिसमें इस्लामिक स्टेट ने इसको कैप्चर कर लिया है। मोजाम्बिक एक साउथ सॉरी अफ्रीकन कंट्री है जो कि बिल्कुल साउथ में पड़ेगी, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है कि सिटी है, इसको आप नोट कर लेना, पाल्मा करके एक सिटी है और इसमें दो जगह होती है, एक पाल्मा डी करके आती है वो आती है स्पेन के अंदर, लेकिन जो पाल्मा सिटी है वो मोजाम्बिक के अंदर है, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। इसके अलावा यहाँ पर बिजनेस सेक्शन में दो तीन इन्फॉर्मेशन है। पहला, inflation at worrisome level, oil prices will keep up pressure. Moody's एक, एक तरीके से रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने कुछ चीज़ें बताई भारत के कॉन्टेक्स्ट में कि भारत के जो करंट इन्फ्लेशन टारगेट है उसको एक, एक तरीके से कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है और ये इन्फ्लेशन टारगेटिंग को एक तरीके क्रॉस कर रही है। भारत में जो महंगाई है, मुद्रास्फीति है, जो एक टारगेट हमने सेट किया था उसको कहीं ना कहीं क्रॉस कर रही है। ये कुछ इंपॉर्टेंट इसमें बताया गया और ये चिंता का चिंता की एक बात है। इनके अलावा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का फोर परसेंट का एक इन्फ्लेशन टारगेट था वो कहीं ना कहीं क्रॉस हुआ। इनके अलावा अगर आप देखेंगे भारत और अफगानिस्तान, ये जो दो वर्ड दो कंट्री एशियन पर्सपेक्टिव में, इनमें ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। और भारत में क्योंकि वोलेटाइल फूड फूड प्राइसेज हो या ऑयल प्राइस राइज होना हो, और इसमें सीपीआई का एक इम्पोर्टेंट रोल होता है कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन को लेकर, और जो टारगेट बनाया गया था छः परसेंट की लिमिट का वो कहीं ना कहीं क्रॉस हुआ। ये कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है मूडीज एक इन्वेस्टर सर्विसेज या क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के द्वारा। यानी आपको ये पता होना चाहिए कि सीपीआई जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इसके थ्रू ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने इन्फ्लेशंस को या एक तरीके से इन्फ्लेशन को एनालिसिस करने में हेल्प जो है इसको यूज़ करता है। क्योंकि सीपीआई का मतलब क्या होता है कि डायरेक्टली लोगों पर असर क्या पड़ रहा है वो इंपॉर्टेंट है। और एक होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, दोनों में डिफरेंस ये होता है कि सीपीआई में जो है आ, सीधा असर लोगों पर क्या पड़ रहा है उसको ग्राउंड लेवल पर एनालिसिस किया जा सकता है, इसलिए सीपीआई का यूज़ करता है कौन, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद एंड यहाँ पर बोला गया है जो हमारी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनके द्वारा कि work with India on funding infrastructure Sitharaman urges national new development bank, sorry new development bank या ब्रिक्स bank को ये बोला है कि भारत के जो इंफ्रास्ट्रक्चर के रिलेटेड जो प्रोजेक्ट है उनको फंडिंग करने को लेकर भारत को आपको सपोर्ट करना चाहिए। और ये जो bank है 2014 में 2014 में एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। ब्रिक्स एक ऐसा ग्रुप है जिसको लेकर UPSC ने कई साल लगातार क्वेश्चन पूछे हैं, तो मे बी ब्रिक्स को लेकर फिर से आपसे सवाल देखने को मिल जाए। एक न्यू डेवलपमेंट bank है या ब्रिक्स bank भी इसको बोलते हैं, इसने भारत के लिए लगभग 18 प्रोजेक्ट को अभी तक जो एक्सेप्ट किए हैं और माना जा रहा है कि 2 बिलियन डॉलर की जो हेल्थ स्पेंडिंग है और इकोनॉमी रिकवरी के लिए ये कहीं ना कहीं इमरजेंसी लोन्स इन्होंने प्रोवाइड करें और आने वाले टाइम में भी इसको सपोर्ट करें। As a governor of NDB यानी न्यू डेवलपमेंट bank के भारत के गवर्नर के रूप में उनको पार्टिसिपेट कर रही थी और एक पर्टिकुलर टॉपिक पर जिसका नाम था new development paradigm the evolution of infrastructure, इस चीज़ को लेकर डिस्कशन यहाँ पर किया जा रहा था पर्टिकुलर एरियाज के अंदर। भारत ने रिसेंटली जो डीएफआई है यानी यहाँ पर आप देखेंगे जो नए प्रोजेक्ट को फिनिश करने को लेकर या हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर को फिनिश करने के लिए डीएफआई सेटअप किया गया था और इसमें इन ग्रुप्स का इन इन बैंक्स का भी इंपॉर्टेंट रोल होगा होने वाला है फंडिंग को लेकर। तो इसी चीज़ को लेकर न्यू डेवलपमेंट bank को बोला गया है कि आप हमें फिनेंशियल लेवल पर या इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पर सपोर्ट करें। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट में दो एडिटोरियल ऐसे हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला भारत और बांग्लादेश के रिलेशन को लेकर है, गुड नेबर, और दूसरा जो है कि जो भारत की ग्रोथ रेट आपको देखने को मिलती है इसकी सच्चाई क्या है, इसको एक क्रिटिकल लेवल पर एनालिसिस किया गया है। India does not shine when only some gleam, right, यानी भारत साइन करेगा इसका मतलब ये नहीं कुछ लोग साइन करें, यही भारत की साइन नहीं है। इसको लेकर ये एक इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे गुड नेबर्स को लेकर, भारत और बांग्लादेश के रिलेशन को लेकर ये आर्टिकल है। रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने वहाँ पर विजिट करी और फिफ्टीन फिफ्टीथ एनिवर्सरी थी वॉर ऑफ लिबरेशन की, और एक तरीके से वहाँ के जो प्रमुख लीडर हैं शेख मुजीबुर रहमान, उनको लेकर वो वहाँ पर गए, उनके एक तरीके से श्रद्धांजलि दी। ये पूरा एक प्रोसीजर वहाँ पर देखने को मिला। इनके अलावा बांग्लादेश की इस टाइम प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, उन्होंने दोनों कंट्रीज़ के बीच में हिस्टोरिकल और एक तरीके से जो शेयर है उस चीज़ को लेकर डिस्कशन किया और जो चैलेंजेज हैं, प्लान्स है, उन सब चीज़ों को लेकर दोनों कंट्रीज़ ने डिस्कशन किया। कल्चरल प्रोग्राम भी हुए। इनके अलावा इस साल का जो गांधी पीस प्राइज़, ये ध्यान रखिएगा, गांधी पीस प्राइज़ जो है वो मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान जो कि वहाँ के प्रमुख लीडर हैं या फाउंडर बोल सकते हैं बांग्लादेश के, उनको प्रोवाइड किया गया और बंगबंधु भी इनको बोला जाता है, उनकी मेमोरियल पर वो गए। इनके अलावा 1971 में जो पाकिस्तानी आर्मी द्वारा, मिलिट्री द्वारा इस पर्टिकुलर बांग्लादेश वाले रीजन में जो लोगों की हत्या करी गई, इसको भी उन्होंने हाईलाइट किया ऑपरेशन सर्च लाइट करके। और ये यहाँ पर माना जा रहा है कि बड़ी संख्या में लोगों की हत्या की गई थी पाकिस्तानी मिलिट्री द्वारा 1971 की वार के अंदर। और इसके अंदर क्योंकि ये जो वार था उसमें भारत का भी एक इम्पोर्टेंट रोल था और भारत के लगभग 4000 जवान इसमें शहीद हो गए थे। बांग्लादेश के क्रिएशन में भारत का, भारत की फोर्सेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसी चीज़ को लेकर वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने भारत को एक तरीके से धन्यवाद भी कहा। इनके अलावा ये बोला जाता है गोल्डन चैप्टर की तरह ये पूरी की पूरी चीज़ें देखने को मिलती है। इन सब के बीच में 2020 में एक वर्चुअल समिट भी हुई और दो तीन बड़े इश्यूज है बांग्लादेश के मामले में, उनको भी हम देखेंगे। इनके अलावा अगर आप देखेंगे दोनों कंट्रीज़ ने इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर हो, कनेक्टिविटी को लेकर हो, ट्रेड को लेकर हो, स्पोर्ट्स, एजुकेशन, डिजास्टर मैनेजमेंट, इन सब चीज़ों को लेकर कई सारे एमओयू साइन करे, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। इनके अलावा भारत और बांग्लादेश के अगर आप रिलेशन को 15 सालों का एनालिसिस करेंगे तो अगर शेख हसीना जब से वहाँ की प्राइम मिनिस्टर बनी है तब से रिलेशनशिप में कुछ चेंज आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा हस, आ, मिस हसीना के जो डिसीजन है 2019 में to shut down anti India terror camps, यानी सबसे बड़ा उन्होंने जो स्टेप उठाया था कि भा, भारत के खिलाफ जितने भी टेरर कैंप्स हैं उनको बंद करना, इनके अलावा मोस्ट वांटेड जो लोग हैं उनको सर्च करना। 2015 में एक long pending land boundary agreement हुआ था 2015 के अंदर। इनके अलावा एक तरीके से मैरीटाइम डिस्प्यूट को रिजोल्व करना हो और कई सारी चीज़ों को रिजोल्व करना है। इनके अलावा अभी भी बहुत सारे इशूज जो अनरिसोल्व है या उनको कहीं ना कहीं सोल्व नहीं किया गया है। इन जिसमें अगर आप देखेंगे तीस्ता रिवर एक बड़ा इशूज़ है, या बांग्लादेश और भारत के बॉर्डर पर सिविलियन की जो डेथ हो रही वो एक इशूज़ है। इनके अलावा एक तरीके से माइनॉरिटीज़ को लेकर इशूज़ है, चाहे वो भारत के कॉन्टेक्स्ट में बात करें वहाँ पर जो माइनॉरिटीज़ रहती है बांग्लादेश में, या बांग्लादेश का भी एक कंसर्न है कि भारत में जो माइनॉरिटी रहती है और जो सी ए इम्प्लीमेंटेशन है उसका क्या असर होगा भारत और इस पूरे इशू को लेकर। इसके अलावा जो रिसेंटली प्रोटेस्ट हुआ जिसमें हमने डिस्कस किया था हिफाजत इस्लाम करके ग्रुप है, उसका एक इंपॉर्टेंट रोल है। अगर आप इस ग्रुप की हिस्ट्री पढ़ेंगे तो ये बहुत ही जैसे कट्टरवादी टाइप बोलते हैं, इस तरह का ग्रुप नज़र आएगा आपको। और जितना भी जहाँ भी गवर्नमेंट ने, बांग्लादेशी गवर्नमेंट ने वुमेंस के लिए जो एक तरीके से रिफॉर्म करने की कोशिश करी, ये उनके खिलाफ एक तरीके से स्टेटमेंट दिया, एक तरीके बहुत सारे प्रोटेस्ट इन्होंने करे और ये एक पर्टिकुलर एरिया तक सीमित रखना चाहता है। इस चीज़ को लेकर पहले बांग्लादेश गवर्नमेंट इस चीज़ को ध्यान नहीं देते, लेकिन क्योंकि एक लेवल के बाद जब प्रेशर बढ़ता है तब गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं उस पूरे सिनेरियो को सोचती है। तो इस बात को ध्यान रखना है कि भारत और बांग्लादेश के रिलेशन जो है वो सक्सेसफुल हो सकते हैं। इनको और ज़्यादा सक्सेसफुल करने के लिए दोनों साइड को इनकी सेंसिटिविटी या संवेदनशीलता को समझना होगा, तभी रिलेशन में और ज़्यादा स्ट्रेंथन दी जा सकती है, स्ट्रेंथन किया जा सकता है। इसके अलावा भारत के कॉन्टेक्स्ट में बात की गई कि भारत की का जो आर्किटेक्चर है इकोनॉमिक ग्रोथ का, उसमें कई सारे चीज़ें देखने को मिलेगी और ग्राउंड पे ये हमें समझना पड़ेगा कि हमारी मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन है वो किस तरीके से जीवन यापन कर रही है। यहाँ पर इस चीज़ को बात करेंगे। यहाँ पर बोला गया कि भारत की इकोनॉमी या हमारा टारगेट है कि पाँच ट्रिलियन डॉलर तक की इकोनॉमी तक हमें पहुँचना है, लेकिन अगर आप देखेंगे ग्लोबल हंगर इंडेक्स उसके अकॉर्डिंग भारत का नंबर जो है दुनिया में 94 है आउट ऑफ 107, यानी दुनिया के जो गरीब कंट्रीज है या ग्लोबल हंगर इंडेक्स भूखमरी की अगर कॉन्टेक्स्ट में देखें तो भारत 94 नंबर पे है 107 कंट्रीज में से, राइट। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा रिसेंटली मार्च 2021 में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट पब्लिश करेगी United Nation Sustainable Development Solution के द्वारा। इसमें माना गया कि दुनिया के 153 कंट्रीज़ में से भारत की जो रैंकिंग है बहुत ही ख़राब सिचुएशन है, 144 ये रैंक प्रेजेंट की गई। ये कहीं ना कहीं चैलेंज है। ये रिपोर्ट्स के थ्रू बता रहे हैं, ये अपना ओपिनियन हो सकता है इनका डिफरेंट हो, लेकिन ये रिपोर्ट्स के थ्रू बता रहे हैं कि भारत में एग्जैक्टली चीज़ें फ़िलहाल किस तरीके से है या क्या कंसर्न है कि फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का एक ड्रीम जो है वो एक अपने लेवल पर है। इनके अलावा वर्ल्ड bank ने ये भी माना कि पेंडेमिक में जो रिच है वो और ज़्यादा अमीर हुए और गरीब जो है वो और ज़्यादा गरीब हुए। गरीब in the sense World Bank की कॉन्टेक्स्ट में टू डॉलर से ज़्यादा, टू डॉलर से कम जिनकी इनकम है वो गरीब में आप काउंट कर सकते हैं, पॉवर्टी को उनमें काउंट कर सकते हैं। इनके अलावा ये माना गया कि इसका नंबर 75 मिलियन तक है, तो ये कहीं ना कहीं बड़ा नंबर हो सकता है और ये एस्टिमेटेड किया गया है। और ये बोला गया दुनिया भर में 60% ग्लोबल इंक्रीज हुआ है पॉवर्टी के कॉन्टेक्स्ट में, और भारत में भी डेफिनेटली वो हुआ होगा। अगर पूरी दुनिया में हो रहा तो ऐसा नहीं कि भारत में उसका असर ही नहीं हुआ। इनके अलावा कई सारे इंडिकेटर मान लेते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे ग्लोबल एस्टिमेट्स में तो वाटर क्वालिटी में भारत की रैंक जो 122 कंट्री में से 120 है। एयर सॉरी एयर क्वालिटी में 180 कंट्रीज़ में से हम 179 पर है। ये कुछ इंडेक्स के थ्रू उन्होंने चीज़ों को बताया है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे वेरियस रिपोर्ट्स में, इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो या अगर आप देखेंगे फैमिलीज़ की सिचुएशंस को लेकर हो या जो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बनाए उनको अचीव करने को लेकर चीज़ें हों, उन सब चीज़ों को देखते हुए अगर आप देखेंगे फाइव ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी में जो हम टारगेट किए हुए हैं उन चीज़ों को टारगेट करना है, फाइव फाइव ट्रिलियन डॉलर तक इकोनॉमी को बढ़ाना गलत नहीं है, लेकिन हमें इस बात की इंश्योरिटी करनी पड़ेगी कि जो ग्राउंड लेवल पर जो इनइक्वलिटी और ये सारी चीज़ें हो रही है इसको भी ध्यान रखें। और वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स हो या ग्लोबल हंगर इंडेक्स हो, ये कहीं ना कहीं आइडेंटिफिकेशन करते हैं कि हमें यहाँ पर भी काम करने की रिक्वायरमेंट है। और जब पूरे भारत जो है seventy five seventy fifth anniversary celebrate करेगा ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो ये भी ड्रीम होना चाहिए कि इस एनिवर्सरी के अंदर जो है हमने जो टारगेट बनाए हैं उसका ग्राउंड लेवल पर या लोगों पर कितना उसका इफेक्टिव असर हो रहा है, इस चीज़ को भी ध्यान रखें। तो ये पर्टिकुलर आर्टिकल था, एक ब्रीफ में मैं आपको समराइज़ करके थोड़ा समझाने की कोशिश करी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगेगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।